दोस्तों, इस समय अमेरिका ने अपना पूरा जोर लगा दिया है ताकि भारत को अपने F-15EX फाइटर जेट को बेचा जा सके। आप सभी ये बात जानते हो कि इस समय हमारे रक्षा मंत्री यानी कि राजनाथ सिंह जी अमेरिका की यात्रा पर गए हुए हैं और इस यात्रा के दौरान हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने अमेरिका के रक्षा मंत्री के साथ एक मीटिंग को किया है और इस मीटिंग के दौरान डिफेंस कॉरपोरेशन को लेकर काफी ज्यादा बातचीत की गई है। इस मीटिंग में पेंटागन के कुछ ऑफिशियल ने भी हिस्सा लिया था और बताया यह जा रहा है कि इस मीटिंग के दौरान पेंटागन के ऑफिशियल के ऊपर काफी ज्यादा दबाव देखा गया है, क्योंकि भारत पहले ही अमेरिका के दो दो फाइटर जेट को रिजेक्ट कर चुका है, जिसमें से पहले फाइटर जेट का नाम एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट है और दूसरे फाइटर जेट का नाम एफ ट्वेंटी वन है। भारत को इन दोनों ही फाइटर जेट का ऑफर अमेरिका ने एमआरएफए डील में दिया था, जिस डील के तहत हम 114 की संख्या में फाइटर जेट को खरीदना चाहते हैं। जैसे ही भारत ने अमेरिका के इन दोनों ही फाइटर जेट को रिजेक्ट किया, अब इसी बात को देखते हुए अमेरिका ये चाहता है कि भारत अमेरिका के F-15EX फाइटर जेट को 114 फाइटर जेट की डील में खरीद ले। साथ में अमेरिका का यह भी कहना है कि अगर भारत हमारे F-15EX फाइटर जेट को लेता है तो हम भारत को F-15EX फाइटर जेट की कीमत 80 मिलियन डॉलर लगाएंगे, जो रफाल फाइटर जेट की कीमत से 40% कम होने वाली है। जो ये अमेरिका का F-15EX फाइटर जेट है, इस फाइटर जेट के अंदर एक पावरफुल AESA radar लगा हुआ है। F-15EX फाइटर जेट की सबसे खास बात यह भी होने वाली है कि F-15EX फाइटर जेट की मदद से हम काफी आसानी से हाइपरसोनिक मिसाइलों को फायर कर सकेंगे और F-15EX फाइटर जेट के अंदर दुनिया का सबसे फास्टेस्ट मिशन कंप्यूटर लगा हुआ है। F-15EX फाइटर जेट की टॉप स्पीड की बात की जाए तो इस फाइटर जेट की टॉप स्पीड 2.5 मैक होने वाली है, यानी कि ये फाइटर जेट तीन हजार सतासी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ान भरने में सक्षम होगा। वहीं पर रफाल फाइटर जेट की टॉप स्पीड को देखा जाए तो रफाल फाइटर जेट की टॉप स्पीड 1.8 मैक है, यानी कि 2222 किलोमीटर प्रति घंटा। यहाँ पर अमेरिका का F-15EX अपने साथ में 13.5 टन के वजन को अपने साथ में लेकर जा सकता है। वहीं पर फ्रांस का रफाल फाइटर जेट अपने साथ में केवल 9.5 टन तक के हथियारों को लेकर जा सकता है। अमेरिका भले ही अपने F-15EX फाइटर जेट को भारत को बेचना चाहता हो, लेकिन यहाँ भी अमेरिका अपने फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी भारत के साथ शेयर नहीं करना चाहता है। लेकिन भारत ने डील में ये बात बिल्कुल साफ़ कर दी है कि हम केवल उसी देश से फाइटर जेट को खरीदेंगे जो देश अपने फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी देगा और अपने फाइटर जेट को भारत के अंदर ही बनाकर हमारी सेनाओं को देगा। साथ में इस डील में अब भारत ने यह भी शर्त रख दी है कि हम केवल उसी देश से फाइटर जेट को खरीदेंगे जो हमारे देश के अंदर हर साल 18 फाइटर जेट बनाकर हमारी वायुसेना को सौंपेगा। लेकिन इस समय अमेरिका अपने फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी भारत को देने से झिझक रहा है। इन सब बातों को छोड़ते हुए भी अगर भारत F-15EX फाइटर जेट को ले लेता है तो आगे चलकर इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि अमेरिका हमको ब्लैकमेल ना करे। इन फाइटर जेट को लेने के बाद हमको अमेरिका के ऊपर पूरी तरीके से निर्भर रहना होगा, जिसका हमको नुकसान यह होगा कि अमेरिका आगे चलकर हमारी विदेश नीति में भी हस्तक्षेप कर सकेगा। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको अमेरिका से F-15EX लेना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.